नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 नौबर 22 के आपकी श्रम्पू नाशी फल के बारे में शुरुआत करते हैं आज की बहुत अच्छे ग्यांशी दोस्तों मनुश के पाश शब्ची बड़ी कारियों के लिए ही प्रेडित करेंगे जया दोस्तों इंशान की शंपती नो दोलत है नो धन है उसी शंपती तो उसका हस्ता हुआ परिवार और शंतुष्ट मन है अगर मन शंतुष्ट हो जाए तो कभी भी किसी चिच का कमियाप महशुष नहीं करेंगे उनकी परवा मत कर जिनका विश्वाश वक्त के शाथ बदल जाए। परवा शुदा उनकी करो जिनका पिश्वाश आप पर तब भी रहे जब आपका वक्त भी बदल जाए। दुखी मत करना। शब की रह में दिब जलाना लेकिन किशी का दिल मत जलाना। यह जिवन की रीत है चिशा बोगे वे शाही पाओगे जिया दोसों। तो दोसों आज का यह बीचार अगर आपको शर्चा लगा हूँ इन पर यकीन हुआ हूँ। तो दोसों मिडियो को एक प् में बोक्स में दें जैशुर्य किष्णा राधी राधी आज का पंचांग आज दिन शुक्रवार 11 नॉवंबर 2022 कि त्रिद्याति थी रात्रे के 8 बचकर 17 मिर्ट रहेगा उसको प्रांत चत्रुति थी प्रारम हो जाएंगी। मेरे शुर्षा नाम का नचत्र इस दिन रहने वाले हैं। शाति शुब नाम का शुब्योग रात्रे के 9 बचकर 19 मिर्ट रहेगा उसको प्रांती शुर्वार शुदी नाम का शुब्योग प्रारम हो जाएंगी। राहू कल के शुमें की बात के अर्थात दिन के आशुप समय की यह शुमें आप शबी शुब और राश में शुजार कर जाएंगी। दिन के विजित महरत की बात के अर्थात शुब समय की तो यह शुमें रहेगा शुबा के 11 बचकर 48 मिर्च लेकर दोपार के 12 बचकर 32 मिर्ट तक यह शुमें आप सभी महत्पुन कारियों को कर्शकती हैं। तो आई दोसनों सकी शात बात करते हैं जो गरहों की सती है और जो संद्रमा को गोच रहे हैं आपकी राशी पर क्या-क्या प्रूहली कराएंगी। यह शुमें आने वाले 24 गंटों में आपका लब-लाइब स्वास्त के रियर और धन की सती केश रहेंगी। इनकि चत्रों में कारिकनेश आपको लापकी प बचपाएंगी। तो दोस्तों वीडियो को आफी मेहत पुन होंगी इन्हें अंततक ध्याश दिखिएगा। दोस्तों यह में अधिकतर कार्य मनमुतापित तरीके से स्टंपन होते जाएंगे। आप पिछली गलतियों से सीखकर अपने कार्य परणाली को बहतर बनाने का प दोस्तों यह में जल्दबाजी में कोई भी नेरले ना लें कोई भी काम श्रमी पर पूरा ना होने के उजशे आपको थोड़ी सी मायोशी भी होशक्ती है। किसी अन्य की शलाप पर यह में ध्यान ना देकर अपनी बनाई हुए नितियों पर ही आप कारी करें। दोस्तों आपके लिए बहतर शाबित होंगे। और इसको प्राण दोस्तों यह में आपके दिंचरे के लिए दोस्तों आपको बता दे कि पेशे से संब्मनित नियूजर बनाने के लिए आप अधिक परहतन बढ़ाएंगे। अटके हुए पेशे को वापस प्राप्त करना आपके लि आपको बता दे कि दोस्तों किसी धार्मिक परवर्ति की व्यक्ति से मुलाकात आपको विचार धारा में शकातों परवर्तन भी लाएंगे तथा आप जीवन को भैतर नजरी से देखने का प्रयाश भी करेंगे। दोस्तों आपको बता दे कि विद्यार्तियों को किसी एंट कारियों में लगाएं जयां दोस्तों इंसे आप उने जो भी मेहठपून कारिया है। आप समाल कर रखें अन्य था कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है तो दोस्तों purchase आपको को और करना चाहिए इसको पराँ दोस्तों यह शमय आपके लिए जो समूंगे आपको बता दें कि किसी भी लेंदेन या फीर पेसे से समय वुएवार करते शमय आप जोई साथाव्दन है या फिर इंचे परेज रखें दोस्तों यदी काम बैंक लोंज से समध्द हो तो दोस् यह आपके लिए आवश्व होंगी दोस्तों अगले कुछ महिनों के लिए आपको अपने जरुष्वतों को कम करना चाहिए इसको पराहन दोस्तों यह शमय आपके लिए आपको बता दें कि पेसे से जम्मेंदी छोटी-मोटी तकलिफ भी आपको होशकती है उनको टाला भी ज आसकता है लेकिन आपको यह शमय प्रयाश करने की आवश्वतों यह शमय आपके लिए जरुष्वतों आपको बता दें कि घर में रिष्टेदारों की भी आवज आही देहेगी इसको प्राहन दोस्तों यह शमय बच्चों की समस्याओं को शांति पुर्ण तरीके से सुल ज आए डांट फरकार करने से उनके अंदर जो है हिंता की भावना उपसकती है तो यह में इन पर परहेज करें इन से सावधना रहें कलपनाओं में न जीकर यथार्त में ही आप विश्वास करें यह आपके लिए बहतर होंगे इसको प्राहन दोस्तों यह में आप अधिक समय घर पर वहतित नहीं कर पाएंगे इसको प्राहन दोस्तों यह में आपको बदा दें किस शवी प्रकार के भौतिक सुखों की प्राप्ति आपको इसमें हो सकती है केरियर समंदी जो भी आप निरले लिया है उनमें आप शवल भी यह में होंगे परिवार के लोगों को जिस तरह की जीवन शेली आप परदान करना चाहते हैं दोस्तों उस तरह के अपने जीवन में बादा उलाना आपके लिए शंबहोगा इसको प्राहर दोस्तों यह शमें आपके दिंचराइं के लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें किसी सुप समचार के मिलने से गर या पर योजना बन सकती है दोस्तों आपकी मेहनत वपिर परिश्रम से कोई महत्पुन कारे भी आपका शंपन हो शकते हैं इसको परां दोस्तों यह आपके लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जल्दी सफलता हासिल करने के चकर में अनुचित साजनों का कर रहें दोस्तों यह आपके लिए इसमी अंत्यु फम होंगे और इसको प्रांद Whenever आपके लिए जो सरोंगे आपके दिंचराये क्लिए जोसरों होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि जो लोग परिवार से दूर रहते हैं वह लोग अपने परिवार को मिलने की योजना प्रक्राद horror में आपके रिजे सभी आपके वावव शाय के लिए आपको बताँ कि याश्र मैं वाए शाय की विस्तार सम्नदी कोई उस्तव तरी के यह यह आपके लिए वह पék दे कि कोई भी प्रॉप्टी शुमंदी डील फाइनल करते शुमी बहुत अधिक शावधानी रखने की जर्द होंगी दोस्तों पेपर से समधित करवाई ध्यान पुरुवग की करें अन्य था दोस्तों आपको नुक्षान हो शकता है अन्य वयवशाई के गतिदियां सुचार की गलती की वज़े से उच अधिकारियों की नराजी भी शेहन करनी पड़ सकती है इसके साथी दोस्तों यश्मे आपके वयवशाई के लिए दोस्तों आपको बता दे कि कार्शित्र में दूसरों के हस्तपेक्च से क्रमचारियों के बीच फूट पैदा हो शकती है इसलिए दोस्तों अपने निरलेयों को प्राति बता दें तो था हुआ उप्षा की गतिद्यों पर भी आपको अपनी पेनी नरजर रखनी चाहिए नोकरी पेशाव्यक्ती भी ऑफिस में जो है प्लिटिक्स के सिकार हो शकते हैं तो दोस्तों यश्मी आप ऑफिस में अपने जो वि परिवार पर पढ़ सकता है और वह भी नकात्मक परवाब पढ़ेगा इसको प्राहन दोस्तों यश्मी आपकी लव लाइफ प्लिजर जमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जो उनसाती की और स्वास्ता की विजशे घर पर अस्त व्यस्त भी रह सकता है उनके तदा घर के परिवाब प्राहनquinho के भावन्तों शम्मंद भी आश्मी मधर रहेंगे इसको प्राहन दोस्तों यश्मि आपकी लव लाइफ प्लेज जमोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जो उनसाती के शाथ किसी बात को लेकरता करार भी उत्तुपन हो शकती है ध्यान रखें कि घर की वहस्ता प्रहिंद का प्रभाव ना पड़े विप्रित लिंगी व्यक्तियों से व्यवार करते शुमें मरेदा का ध्यान रखना येश्में आपके लिए जरुरी साबित होगा और इसको प्रांदोस्तों येश्में अगर आपकी हेल्थ को लेकर बात करें अर्थात आपके जिर दर्द और ब्लड पेरिशर की समस्या परिषान करेंगी और अर्दमान वातरवां से अपना बचाव करना येश्मे आपके लिए जरुरी साबित होगा इसको प्रांदोस्तों येश्में आपके स्वास्त के लिए जियो समयोंगे आपको बता दे कि अपने काम को के लिए आपको बता दें कि आपका अत्मिश्वास और सकार्तमक सोच आपको मांसिक और शारिक रूप से श्वास्त भी रखेगी तो दोस्तों इन सभी बातों पर ध्यान दें यह आपके स्वास्त के लिए बैतर होंगे और इसके प्रांदूसरे श्में आपका भागयशाली लंग रेगा पीला और भागयशाली अंक रेगा आठ दोएदोस्तों में बात करते हैं कि धरानेश्य बचने के लिए आपको कौन सी उपाएं को करना चाहिए दोस्तों आप श्वी को बता दें कि शुक्रवार को महालक्षमी जी की पूजा करें और उनकी फोटो या मुर्त की दूर करती हैं और जो भी सादक होती हैं उनकी जुनकाल में कभी भी कश्ट नहीं हाती हैं तो जरूर ही इस उपाएं को कीजिएगा धन्यवाद आपका आनेवाले श्मे शुब रहे